नमस्कार दोस्तों, do Sathi TV चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, इस चैनल पर आपको बहुत सी जानकारियाँ दी जाती हैं, जिनमें से आज जो जानकारी दी जा रही है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है। teen log आपकी किस्मत बदल सकते हैं। जानिए कौन हैं वे लोग जो आपकी किस्मत बदल सकते हैं। देखिए दोस्तों, इस संसार में जो भी आदमी आपकी किस्मत बदलने का मौका देता है, उन तीनों में से सबसे पहले आप किसको मानेंगे? आप अपने दिमाग से सोचिए कि कौन सा पहला आदमी हो सकता है जो आपकी किस्मत बदल सकता है। कमेंट बॉक्स पर जाकर के हमें ज़रूर बताइएगा कि आपने कौन से आदमी के बारे में सोचा था। चलिए हम बता देते हैं, वो पहला आदमी होता है आपकी माँ। जी हाँ दोस्तों, संसार में माँ से बड़ा कोई आपका हित चिंतक नहीं होता है, शुभ चिंतक नहीं होता है, और माँ में ही वो ताकत है जो आपकी किस्मत को बदल सकती है, किस्मत को बहुत ही निखार सकती है, किस्मत को बहुत ऊंचाइयों तक पहुंचा सकती है। बच्चे की प्राथमिक पाठशाला माँ को ही बताया गया है और माँ से बड़ा इस दुनिया में, इस संसार में आपका कोई नहीं होता। दोस्तों, आपकी माँ आपको चाहे तो बहुत ऊंचाइयाँ दे सकती है, आपको अच्छे शिक्षा, अच्छे संस्कार और अच्छा दुनियादारी का नॉलेज दे सकती है। क्या आपकी माँ ने आपको ये सब दिया है? यदि दिया है तो कमेंट बॉक्स में जाकर के ज़रूर बताइएगा। दूसरा वो आदमी होता है जो आपकी किस्मत बदल सकता है। आप बताइए वो कौन हो सकता है? कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर लिखिएगा कि सर हमने पहले से बता दिया था कि वो कौन है। चलिए हम बता देते हैं। दूसरा आदमी होता है जो आपकी किस्मत को चार चांद लगा सकता है, वो होता है आपका पिता। जी हाँ दोस्तों, संसार में पिता से बढ़कर और दूसरा आदमी माँ के सिवाय कोई नहीं हो सकता। जी हाँ दोस्तों, माँ को पहला बताया गया है और पिता को दूसरा बताया गया है। ये दो फरिश्ते आपको ईश्वर की दया से, ईश्वर की कृपा से आपके जीवन के लिए दिए गए हैं, जो आपका हर घड़ी हर पल आपका शुभ चाहते हैं। और तीसरा, तीसरा वो लोग जो कौन हो सकता है आपका शुभ चिंतक, हित चिंतक या आपकी किस्मत को बदलने वाला, वो जरा आप बताइए कि कौन हो सकता है। क्या आपने तय किया है? यदि तय किया है तो कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर लिखिएगा कि सर हमने ये इस आदमी को हमारा शुभ चिंतक, हित चिंतक या किस्मत बदलने वाले लोगों की लिस्ट में माना है।
और चलिए हम बता देते हैं, वो तीसरा आदमी वो होता है जो आपको काम करना, बिजनेस करना या धंधा करना या जो भी आप करते हैं वो सिखाता है, जो आपको उदर पूर्ति के लिए, आपको जीवन यापन के लिए जो आपको काम सिखाता है, बिजनेस सिखाता है, कला सिखाता है, हुनर सिखाता है, जिसको आप गुरु कह सकते हैं, जिसको आप अपना मालिक कह सकते हैं, जिसको आप अपना बॉस कह सकते हैं, और अनेक नाम हो सकते हैं इनके। ये तीनों आदमी ईश्वर की दया से आपको यदि अच्छे मिल गए, भले मिल गए, आपके हितचिंतक मिल गए, तो आपकी किस्मत को चार चांद लगा सकते हैं। ये वो फरिश्ते हैं जो आपको बहुत कुछ दे सकते हैं ज़िंदगी में। यदि इन तीनों लोगों की कृपा आप पर बनी रहती है तो ईश्वर की कृपा आपके ऊपर सदैव रहेगी, ऐसा मेरा मानना है। ये स्वयं मेरे विचार हैं। आशा है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि ये वीडियो अच्छा लगा है, आप पिता हैं तो पुत्र को भेजिए, पुत्र हैं तो पिता को भेजिए, बहन हैं तो भाई को भेजिए, पति हैं तो पत्नी को इस वीडियो को भेजिए, और पति पत्नी हैं तो पति को भेज सकती हैं, और पति हैं तो पत्नी को भेज सकते हैं। आप बच्चों को ये वीडियो भेज करके उन्हें भी प्रेरित कर सकते हैं। वीडियो पसंद आता है लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद आपका। आगे फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।